नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल codeofknowledge में। आज हम लोग एक नया केस लॉ लेकर आए हैं जो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा थ्री जजेस बेंच के द्वारा दिया गया है। तो इसमें है कि unmarried women also entitled to safe and legal abortion. अब पहले की तरह नहीं रह गया कि सिर्फ मैरिड वीमेन ही Abortion करा पाएंगी, अब Unmarried वीमेन भी Abortion करा पाएंगी और मैरिड और Unmarried वीमेन को इक्वालिटी यहाँ पे दी गई है। तो इसमें ये एक केस है, केस का नाम था ये X versus the principal secretary health and family welfare department Delhi NCT government and another, ये केस का नाम था। अब इस केस के फैक्ट्स क्या थे? इस केस के फैक्ट्स ये थे कि एक 25 ईयर ओल्ड वीमेन थी जो प्रेग्नेंट हो गई थी और Unmarried थी, जो अपने बॉयफ्रेंड के साथ रिलेशनशिप में थी। अब उसके बॉयफ्रेंड ने उससे शादी करने से मना कर दिया था, तो वो, अ, अपना जो फीटस है, अपनी pregnancy को, अपने बच्चे को abort कराना चाह रही थी। तो हाई कोर्ट में पहुंची इस चीज़ को लेके। जैसे कि हम जानते हैं कि डॉक्टर्स की रिपोर्ट चाहिए होती है कि बच्चे को जो है Abortion किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। तो यहाँ डॉक्टर्स ने रिपोर्ट देने से मना कर दिया था कि आप Abortion के लिए अलाउड नहीं हो, क्योंकि medical termination, medical termination pregnancy act के तहत आपको, अ, pregnancy टर्मिनेट करना अलाउड नहीं है। तो वो विमेन अप्रोच की दिल्ली हाई कोर्ट में, और दिल्ली हाई कोर्ट ने भी इनका जो, अ, पेटिशन थी, इनकी जो प्रेयर थी, उसको रिक्वेस्ट रिजेक्ट कर दिया। तो इन्होंने अपील किया सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट में अपील किया तो सुप्रीम कोर्ट के सामने ये दो इश्यूज आए हैं जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो कि एक लैंडमार्क judgement निकल के आया है इनसे ही। तो इसमें ये दो इश्यूज क्या है। पहला ये है कि whether the exclusion of unmarried women whose pregnancy arises out of consensual relationship from rule 3B of MTP rules, MTP means medical termination pregnancy rules, is valid or not. और दूसरा इशू यहाँ पे ये है, is marital rape is included in a rape under MTP rule 3B।
तो ये दो इश्यूज़ हैं, इन इश्यूज़ को अभी समझेंगे। हो सकता है अभी इतना समझ ना आ रहा हो, लेकिन इसको अभी हम लोग समझेंगे। उसके पहले जो है हम लोग ये देख लेते हैं कि रूल थ्री बी क्या कहता है, एम टी पी एक्ट का रूल थ्री बी क्या कहता है और कौन-कौन सी विमेन इस कैटेगरी में आती हैं। तो इसमें only those women who comes in these categories mentioned in this rule three B are allowed to terminate pregnancy up to 24 weeks. जो विमेन भी इसमें आती हैं रूल थ्री बी में एम टी पी एक्ट के, एम टी पी रूल्स के, और जो 24 वीक्स की, अ, प्रेग्नेंट हैं तो उनको ही, अ, अलाउ है Abortion कराना और बाकियों को अलाउड नहीं है। तो these category, the categories of women mentioned in rule three B of M T P rules framed by central government are, तो ये, ये इसमें लिस्ट है कौन-कौन सी विमेन आएंगी जो टर्मिनेट करवा सकती हैं अपने 24 वीक्स का फीटस। तो इसमें सबसे पहले है सर्वाइवर ऑफ सेक्सुअल असॉल्ट और रेप और incest, minors, change of marital status during the ongoing pregnancy, widowhood and divorce, women with physical disabilities, major disability as per criteria laid down under the Right of Persons with Disabilities Act 2016, mentally ill women including mental retardation, fetal malformation that has substantial risk of being incompatible with life, or if the child is born it may suffer from such physical or mental abnormalities to be seriously handicapped, and women with pregnancy in humanitarian settings or disaster or emergency situations as may be declared by the government. तो ये, अ, थ्री बी के अंदर ये, ये जो विमेन हैं इन कंडीशन से सफ़र हुई विमेन ही, अ, अपने Abortion करा सकती हैं या Abortion इनका ही किया जा सकता है। तो अब हम चलते हैं अपने इश्यूज की तरफ। तो हमारे इशू ये हैं कि whether the exclusion of unmarried women whose pregnancy arises out of consensual relationship from rule 3B of MTP rule is valid. अब यहाँ पे क्या Unmarried women जो कंसेंसुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप से प्रेग्नेंट हुई हैं, सहमति से, अ, प्रेग्नेंट हुई हैं, क्या वो भी यहाँ पे रूल थ्री बी के अंदर अपने फीटस को abort करा सकती हैं कि नहीं। तो ये पहला हमारा इशू था। और दूसरा इशू ये है कि इस marital rape is included in a rape under MTP rule three B. तो क्या मैरिड वीमेन का रेप रेप के अंडर काउंट होगा M T three M T P rule three B के अंडर? तो ये दोनों क्वेश्चंस के जवाब हम आगे देखते हैं कि कोर्ट ने कैसे दिए और क्या-क्या आर्गुमेंट्स कोर्ट ने इसमें रखे हैं। तो हम चलते हैं आगे, कोर्ट ने क्या-क्या आर्गुमेंट रखे हैं। तो rule three B C must not be interpreted in a restrictive manner so as to deny the right of abortion to unmarried women beyond 20 weeks will violate Article 14 of the Constitution. तो यहाँ पे रूल थ्री बी सी क्या कहता है, तो पॉइंट सी है ये यहाँ पे, change of marital status during ongoing pregnancy, widowhood and divorce. अगर कोई प्रेग्नेंट महिला है और उस pregnancy के दौरान ही उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है या उसका हस्बैंड उससे डाइवोर्स ले लेता है, तो यहाँ पर उसको pregnancy को abort कराना अलाउ किया हुआ है। अब क्योंकि इसका जो ये रूल थ्री बी लिस्ट में इसको मेंशन किया गया है, तो यहाँ पे भी सिमिलर सिचुएशन ही बन रहा है, बस यहाँ पे मैरिड है और वहाँ पे unmarried है। तो रूल थ्री बी सी यही है कि मैरिड वीमेन है और वो विडोहुड या डाइवोर्स ही होने वाली है pregnancy के टाइम में। तो यहाँ पे ये कोर्ट कहता है, कोर्ट ने ये आर्गुमेंट रखा कि रूल थ्री बी सी जो है must not be interpreted in a restrictive manner. इसको बहुत ही रिस्ट्रिक्टिव या नैरो नैरोली इसको इंटरप्रेट नहीं किया जाना चाहिए। So as to deny the right of abortion of abortion to unmarried women beyond 20 weeks will violate Article 14 of the Constitution. तो यहाँ पे unmarried और मैरिड वीमेन के बीच में जो है डिस्टिंक्शन अलाउ नहीं है। तो यहाँ पे ये क्या कहता है कि ये दोनों, अब वो भी वीमेन है ये भी वीमेन है, बस मैरिज का फ़र्क है और सिमिलर सिचुएशन भी दोनों वीमेन फेस कर रही हैं। वहाँ पे भी उसका हस्बैंड उसको साथ देने को तैयार नहीं है और यहाँ पर भी नहीं है जो भी इसका पार्टनर है। तो ये सिचुएशन सिमिलर है और दोनों ही एक ही सर्कमस्टांसेस से गुजर रहे हैं, तो ये आर्टिकल 14 का वायलेशन हो जाएगा। तो कोर्ट ने ये कहा है अपने आर्गुमेंट में।
तो rule, if rule three B C is only for married women, it would only show that only married women indulge in sexual activities. मतलब अगर, अ, रूल थ्री बी सी में ओनली मैरिड वीमेन को ही, अ, इंक्लूड किया गया है तो इसका मतलब ये है कि अनमैरिड वीमेन तो सेक्सुअल एक्टिविटी कर ही नहीं सकती। तो ये चीज़ जो है बहुत गलत है। Artificial distinction between married and unmarried women can not be sustain. तो यहाँ पे मैरिड और अनमैरिड वीमेन के बीच में आर्टिफिशियल जो सिर्फ और सिर्फ मैरिज का ही फ़र्क है वो जो है सस्टेन नहीं करता है। ये पॉइंट भी यहाँ पे कोर्ट ने हाईलाइट किया है। Women must have autonomy to have free exercise of these rights. Women must have autonomy to have free exercise of these rights. तो विमेन को जो है राइट होना चाहिए, उसको, अ, फ्री होना चाहिए कि वो, अ, these rights means ऊपर की सेक्सुअल राइट्स में भी, सेक्सुअल एक्ट्स में भी इन्वॉल्व हो सके। तो rights of reproductive autonomy is given similar to unmarried as well as married women. तो किसी को प्रेग्नेंट होना है या नहीं होना है ये तो इंडिविजुअल की चॉइस है, या तो वो अनमैरिड हो या मैरिड हो, इसमें तो कोई फ़र्क की बात नहीं है। मतलब इसमें, अ, डिस्टिंक्शन नहीं होनी चाहिए या डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए कि अनमैरिड वीमेन जो है वो नहीं, रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी नहीं है उसके पास, वो नहीं बनना चाहती या नहीं करना, सोसाइटी उसको जो है नहीं बनने देगी। तो ये चीज़ जो है अगेंस्ट, अ, फ्रीडम है, जिसमें आर्टिकल 19 का जो है वायलेशन भी होता है। तो the foetus relies on the women's body to sustain. तो जो फीटस है, जो कंसीव्ड चाइल्ड होगा, वो जो है विमेन की बॉडी पे डिपेंड करेगा कि वो जो है उसको सस्टेन कर पाएगी कि नहीं। Therefore the decision to terminate is deeply rooted in their right to bodily autonomy. तो उसको कंसीव करना है, बच्चा रखना है, नहीं रखना है, प्रेगनेंसी, अ, जो है अपने उसको बर्थ देना है कि नहीं देना या abort कराना है, ये तो उसकी राइट टू बॉडीली ऑटोनॉमी पे डिपेंड करता है। अब उस विमेन की बॉडी है, मैरिड हो चाहे अनमैरिड हो, अगर वो प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती तो उसको फोर्स नहीं किया जाना चाहिए।
If the state forces a women to carry on an unwanted pregnancy to the full term, it will amount to an affront her dignity. तो अगर स्टेट उसको जो है फोर्स करती है अनवांटेड pregnancy के लिए और एक बच्चा भी आ जाता है, तो ये उसकी डिग्निटी के साथ जो है हार्म होगा या उसकी डिग्निटी को नुकसान पहुंचाएगा या कंपेटिबल नहीं होगा उसकी डिग्निटी के साथ। Laws must be interpreted keeping in mind the change in societal norms. तो ये हमारा सेकंड पॉइंट है जो इसके फेवर में दिया गया है कोर्ट के द्वारा, ये सेकंड आर्गूमेंट है। पहला आर्गूमेंट ये था कि reproductive autonomy is given similar to unmarried as well as married women, and women must have autonomy to have free exercise of these rights, means sexual rights. ये फर्स्ट पॉइंट था। और हमारा सेकंड पॉइंट जो है, जो कोर्ट ने इसको, अ, दिया है फेवरिंग करते हुए, laws must be interpreted keeping in mind the change in societal norms. अब जब एमटीपी एक्ट बना था, मेडिकल टर्मिनेशन pregnancy act, तो ये जब बना था तो 1971 का एक्ट था। तो उस टाइम की सोसाइटी और आज की सोसाइटी में काफ़ी फ़र्क आ चुका है। अब हम लोग ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में जी रहे हैं, जीने का तरीका भी चेंज हो गया है। पहले का सोसाइटी की थिंकिंग नॉर्म्स अलग थी और अब की सोसाइटी जो है अलग ही डिमांड कर रही है या टाइम के साथ साथ आगे प्रोग्रेसिव होती जा रही है। तो when MTP Act was enacted, it was largely concerning the married women, but as societal norms changes, laws must adapt. Changing social norms must be kept in mind while interpreting provisions. तो सोशल नॉर्म्स जैसे जैसे चेंज होते हैं सोसाइटी के, उसी हिसाब से लॉज को भी इंटरप्रेट करना चाहिए जजों के द्वारा। अब हमारा सेकंड इशू जो था, क्या मैरिटल रेप भी रेप में शामिल होगा, क्या इंक्लूड किया जाएगा एमटीपी एक्ट के अंदर? तो marital rape must be included in rape so as to protect the women from forceful pregnancy. इसको रेप में ही इंक्लूड किया जाना चाहिए जिससे कि विमेन की फोर्सफुल pregnancy ना हो, ज़बरदस्ती कोई प्रेग्नेंट ना हो। Any pregnancy alleged by a women to be caused by force is rape. तो कोई भी pregnancy अगर विमेन को ज़बरदस्ती के साथ हो रही है तो वो रेप की कैटेगरी में ही काउंट किया जाएगा। So wives who conceived out of forced sex by their husbands will come in the ambit of survivors of sexual assault और rape in rule 3B of MTP rules. तो यहाँ पे वाइफ्स जिनके साथ फोर्स सेक्स होता है उनके हस्बैंड के द्वारा, वो भी rule three B M T P rules के अंदर आएँगे और वो भी टर्मिनेट करा सकते हैं अपनी pregnancy को। तो ये यहाँ पे दूसरा इशू जो था जिस पर डिसीजन दिया गया है। अब फाइनल डिसीजन क्या आया दोनों के ऊपर? फाइनल डिसीजन में पहला डिसीजन ये आया, all women whether married or unmarried they can get rid of their unwanted pregnancy within 24 weeks if the reasons are covered under MTP rules. तो अगर एमटीपी रूल्स के अंदर जो मैंने रूल लिस्ट थ्री बी बताया था, अगर उन कैटेगरी में से किसी में भी अगर विमेन का जो अनवांटेड pregnancy है वो आ जाती है विद इन ट्वेंटी फोर वीक्स, तो वो अपने फीटस को रिड कर सकती है या अनवांटेड pregnancy को हटा सकती है। और इसमें जो है मैरिड और Unmarried women को इक्वली समझा गया है इस थ्री बी सी में। Marital rape will be covered under rape if women got unwanted pregnancy as per MTP rules and are allowed to abort the fetus. तो सेकंड इशू में ये डिसीजन रहा कि मैरिटल रेप से हो होने वाली अनवांटेड pregnancy को भी विमेन जो है एमटीपी रूल्स के अंदर abort करा सकती है और अपने फीटस को गिरा सकती है। तो ये था हमारा आज का केस जो कि अभी नया नया ही आया है। तो ऐसे ही और भी केसेस हम आगे लाते रहेंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.